प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? अच्छे हैं? देखिए, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक आकृति में पाठ ग्यारह, एक दूसरे की मदद करो, इस पाठ का भाषा ज्ञान करेंगे। देखिए, हमने इसका अभ्यास कार्य तो कर ही लिया, अब इसका हम भाषा ज्ञान करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, आपके प्रश्न संख्या है बासठ। देखिए, प्रश्न संख्या छह, सही शब्दों पर घेरा करो। देखिए, सही शब्द मतलब ये तीन शब्द लिखे हैं जिसमें से एक शब्द सही है, बाकी के दो गलत हैं। जो सही शब्द है उस पर आपको गोला बनाना है। देखिए, ये लिखा है पड़ोसी, पड़ोसी, और ये पड़ोसी। तो आप देखिए, आपने पाठ भी पढ़ा है, इसमें जो वर्ड्स है वो पाठ में से ही लिए गए हैं। तो पड़ोसी भी नहीं सही है, पड़ोसी भी नहीं सही है, पड़ोसी ये सही है। तो इसके ऊपर हम क्या करेंगे, गोला बना देंगे इस तरह से। देखिए, एक यहाँ ऑलरेडी हो रहा है, तो अब दो रह गए हैं, वो आप खुद से करेंगे, ठीक है। अब देखिए बाकी प्रश्न संख्या सात, रंगीन छपे शब्दों के उल्टे अर्थ लिखकर वाक्य फिर से लिखो। आपको रंगीन शब्द मतलब ये ब्लैक कलर में लिखा हुआ है, ये आपको रेड दिख रहा है, पिंक कलर का, पिंक है ना। तो आपको क्या करना है, पूरा वाक्य एज इट इज तो यह लिखना है, लेकिन जो ये रंगीन शब्द है कलरफुल, इसका अर्थ उल्टा बनाना है। जैसे आपने विलोम शब्द पढ़े हैं ना, जैसे बड़ा का छोटा, आना का जाना, उसी तरह यहाँ पर भी हमें विलोम शब्द टाइप करना है। तो देखिए, इस लाइन में हम वैसे ही लिखेंगे, नीम का पेड़ बहुत मजबूत था। तो देखिए, मजबूत का हम जब उल्टा अर्थ निकालेंगे तो क्या आएगा, कमजोर। तो हम यहाँ लिखेंगे नीम का पेड़ बहुत कमजोर था। देखिए, इसका अर्थ हमने बदल के लिख दिया कमजोर, ठीक है। इसी तरह देखिए, रानी मधुमक्खी ने बड़े मधुर स्वर में कहा। तो आपको जो रंगीन शब्द है उनको, उनका उल्टा अर्थ निकालते हुए इन वाक्यों को पूरा करके लिखना है। अब देखिए गतिविधि कार्य, अपने अच्छे मित्र के बारे में तीन पंक्तियां लिखो। देखिए, हमारे हम सबके कोई ना कोई बेस्ट फ्रेंड जरूर होते हैं, है ना। अब हमें अपने बेस्ट फ्रेंड के बारे में, उसके बारे में हमें तीन बातें इस लाइनों में लिखनी है।
अब देखिए तो आप यहाँ लिखिएगा, ठीक है? चित्र देखकर बताओ कि क्या आपने भी कभी किसी की इस प्रकार सहायता की है? यानी किसी भी बूढ़े आदमी को या किसी की भी, किसी भी तरह से रोड को पार करते हुए किसी की सहायता की है? अगर की है तो हाँ, और नहीं की है तो नहीं। तो अब आपका गृह कार्य है, आपको प्रश्न संख्या बासठ और तिरसठ पर प्रश्न संख्या छ, सात और गतिविधि कार्य अपनी किताब में ही करना है। ठीक है बच्चों?